अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं बना रही हूँ baked garlic bread और बहुत ही मज़े की और बहुत ही चीज़ी किस्म की ना ब्रेड बनने वाली है। तो ये मिडनाइट मंचिंग के लिए ना बहुत ईजी सी रेसिपी है। आपने लेना है एक अच्छा सा बॉल और उसके अंदर आपने डालना है 1 कप भर के मैदा, Plain flour. आप हाथ देख सकते हैं मैंने कितने गंदे किए हैं आपने। अब इसमें थोड़ा सा जाएगा oregano, 1 टीस्पून से थोड़ा सा कम मैं बचा लूँगी और फिर इसमें जाएगा garlic powder, ये भी 1 टीस्पून से थोड़ा सा कम हम इसमें garlic powder डालेंगे। अच्छा, आप चाहें तो इस जो डो बना रहे हैं हम लोग उसको प्लेन भी बना सकते हैं। हाफ़ टी स्पून मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और 1 टीस्पून जो है मैं इसके अंदर चीनी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि हमने Yeast ऐड करनी है तो चीनी जो है उसको एक्टिवेट करती है। 1 टेबल स्पून भर के आपने जो है इसके अंदर Yeast डालनी है। मुझे थोड़ी सी कम लगी तो मैंने एक्स्ट्रा और डाल दी। तो 1 टेबल स्पून भर के लेवल करके आपने इसके अंदर Yeast डालनी है, ड्राई Yeast है, और अच्छे से इसको मल लेना है मिक्स। आप जो डो बना रहे हैं ना, ये इसके अंदर जो मैंने ये सारी चीज़ें ऐड की, अगर आप इसको ऐड नहीं भी करना चाहते तो आप प्लेन डो भी बना सकते हैं, सिंपल Yeast, नमक और चीनी डाल के। अब बारी है आटा गूंदने की, जो मुझे बहुत मुश्किल लगता है। तो अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप वार्म वाटर लें, टैप वाटर नहीं लेना, या फिर आप दूध ले लें। दूध भी वार्म होना चाहिए, हल्का सा गर्म कर लें। ठंडा पानी इसमें यूज़ नहीं होगा क्योंकि इसमें Yeast ऐड हुई है तो वो ठंडा पानी ऐड नहीं होगा। आपको इतना स्टिकी जो है वो डो बनाना है, बिल्कुल ड्राई सा डो नहीं होना चाहिए, जैसे हम लोग आटा गूंदते हैं वैसा डो नहीं होना चाहिए, थोड़ा स्टिकी डो बनेगा इसका। मैं इसमें 1 टेबल स्पून के करीब olive oil ऐड कर रही हूँ। आप नॉर्मल ऑयल भी ऐड कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप पहले जब जो, जो सारी Ingredients हम मिक्स कर रहे थे तब भी ऑयल ऐड कर सकते हैं। मैं इस टाइम ऐड कर रही हूँ क्योंकि फिर वो उसको मतलब गूंदना आसान हो जाता है, बहुत ज़्यादा स्टिकी हो जाता है, तो सारा हाथ वाथ से हटा लें क्योंकि ज़ाया बिल्कुल भी चीज़ें नहीं करनी है। मैं बिल्कुल 1 इंच भी चीज़ का ज़ाया नहीं होने देती। तो अच्छे से मैंने इसको गूंद लिया है। आपने देखा स्टिकी इतना होना चाहिए कि आपके हाथों को वो चिपके। अब मैं थोड़ा सा ऑयल और लेकर पूरे बाउल को लगा लूँगी और इसको फिर, ताकि ये थोड़ा जब रेज़ होगा तो ये थोड़ा चिपके ना साइडों के साथ। अब मैं इसको cling paper के साथ बंद कर दूँगी। अगर आपके पास cling paper नहीं है, इस तरह के प्लास्टिक नहीं है, आप इसको सिंपल इसके ऊपर plate रख दें, पर ये मेक श्योर कीजिएगा ये एयर टाइट रहे। तो अब इसको रख देंगे 1 घंटे के लिए राइज़ होने के लिए। और मैं यूजुअली जो है ओवन के अंदर रख देती हूँ क्योंकि वहाँ पे फिर थोड़ा और ज़्यादा गर्मी मिल जाती है इसको। तो रखते हैं 1 घंटे के लिए और हम चलते हैं बटर, garlic butter बनाने के लिए। तो एक छोटी सी प्याली ले लें और उसमें 2 टेबल स्पून जो है आपने बटर ऐड करना है। मैं फ्रोज़न बटर ऐड कर रही हूँ, अगर आप मेल्टेड ऐड कर रहे हैं तो 2 टेबल स्पून ही इसके अंदर जाएगा। मेरे 2 टेबल स्पून बनेंगे जब मैं इसको मेल्ट करूँगी। अब मैं इसमें तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब गार्लिक डालूँगी, जो आपने देखा वो 1 टेबल स्पून जब मैं इसको प्रेस करूँगी तो वन टेबल स्पून ही बनेगा। सिंपली इसको चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अब इसमें थोड़ा सा हम लोग धनिया ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून के करीब धनिया जाएगा और उसको अच्छे से मिक्स करना है। अगर मेल्टेड होगा तो आसानी होगी कि मिक्स अच्छे से हो जाएगा, वरना मेरी तरह आपको मेहनत लगानी पड़ेगी इसको अच्छे से मिक्स करने में। तो अभी मैं बोल रही हूँ मेल्टेड भी लें तो दो टेबल स्पून लें, मेल्टेड से ज़िंदगी आसान हो जाती है इससे। आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी इसको मिक्स करने में, तो अपने बाजू में जितनी भी ताकत है ना वो सारी इस पर लगा दें कि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। तो ये अच्छा सा मिक्स मैंने कर दिया है। अब इसको रखते हैं साइड पे और अब चलते हैं अपने जिसमें हमने बेक करना है उसकी प्रिपरेशन करना है। मैंने लिया है केक बेकिंग का जो पैन होता है वो, और उसको अच्छे से मैं ग्रीस कर रही हूँ। अगर आपके पास नॉर्मल वाला जो पिज़्ज़ा पैन होता है, पिज़्ज़ा जो प्लेट होती है उस पर भी आप इसको बना सकते हैं। इसको अच्छे से ग्रीस करके इसमें बटर पेपर ऐड कर देंगे। ना भी ऐड करना चाहे तो अच्छे से ग्रीस कर लें और रख दें। तो ये मैंने कर दिया है प्रिपेयर। अगर आपके पास पिज़्ज़ा प्लेट भी है जिस पे आप पिज़्ज़ा बना बनाते हैं, बेक करते हैं, तो उसमें भी आप बना सकते हैं। लेकिन ये वाली जो है ना मेरे पतीले में फिक्स नहीं हो रही थी, तो फिर मैंने इसमें बना ली, इसको प्रिपेयर कर लिया। तो डो जो है हमारा अच्छा खासा ऊपर आ चुका है, राइज़ हो चुका है, आप देख सकते हैं। और ये वाली जो फीलिंग होती है ना जब आपका डो ऊपर राइज़ हो जाता है, वो बड़ी अच्छी लगती है मुझे। और इसको फिर जब इसको पंच करके नीचे बिठाते ना, वो फीलिंग ही मज़े की होती है। आप भी ट्राई कीजिएगा, आपको भी मज़ा आएगा। तो अब क्या करना है, आपने थोड़ा सा लेना है ड्राई फ्लावर, खुश्का ले लें और अब इसको अच्छे से आपने और गूंदना है। पाँच मिनट तक आपने लगातार इसको गूंदना है, अच्छे से इसको ऐसे गूंदना है कि बस जिस तरीके से बचपन में अम्मी मारा करती थी ना, अब शोर के सबने मार खाई होगी अम्मी से, वैसे ही आपने इस समझ के इसको गूंदना है। तो अच्छे से इसको गूंद लें ताकि इसके अंदर एक एयर हो आ जाए, ताकि ये और राइज़ हो सके। जब हम इसको बेक करेंगे तो ये खासियत होती है, जब हम Yeast ऐड करते हैं ना तो बार बार डो को जो है हम लोग रेस्ट इसलिए देते हैं ताकि वो अच्छे से राइज़ हो सके। पाँच मिनट मैंने इस पर मेहनत लगा दी है। अब आपने क्या करना है, इसका एक पेड़ा बनाना है, बड़ा सा पेड़ा। जैसे वैसे है ना ये मेरे हाथ में पूरा भी नहीं आ रहा था, तो प्यारा सा एक गोल सा पेड़ा बना लें और फिर इसको हम करेंगे रोल। तो जो जो मुझे देख रहा है इस वक्त, उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही होगी और इन्जॉय कर रहे होंगे अपने वीडियो को। तो अगर आप सब्सक्राइबर नहीं हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और जो ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं वो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो अच्छे से आपने इसको रोल करना है, आपने मोटा रोल करना है, हद से ज़्यादा पतली रोटी नहीं बनानी है आपने, वरना फिर वो बहुत ही कड़क सा ही ब्रेड बन जाएगी। तो आपने क्या करना है, अच्छे से इसको रोल करना है। एक थिक रोटी बनानी है, 1.5 इंच के हिसाब से बनानी है। मैं आपको इतना बता रही हूँ कि इसको फिर अपने हाथ से भी थोड़ा सा फैला लें और एक इसके एजेस जो हैं थोड़ा सा नरम कर लें, बीच में इसको थोड़ा मोटा ही रखिएगा तो बेहतर। मैंने अच्छे से कर लिया, इसको अच्छे से फैला दिया है। अब मैं इस पर garlic butter ऐड करूँगी, स्प्रेड करेंगे अच्छे से। थोड़ा मुश्किल होगा लेकिन आपको थोड़ी मेहनत यहाँ पे भी करनी पड़ेगी जिस तरीके से आपने मिक्सिंग में की थी। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लें, फैला देंगे, स्प्रेड कर देंगे पूरी रोटी के ऊपर। ये देखें, सारी मेहनत मैंने लगा दी है जल्दी जल्दी से, और थोड़ा सा मैं बचा के रखूँगी क्योंकि हमने इसको बाद में भी यूटिलाइज़ करना है, यूज़ करना है। अब आपने क्या करना है, आप देख रहे हो सामने चीज़ पड़ी है। अब आप लेंगे चीज़, श्रेडेड चीज़ है मेरे पास, मोज़रेला चीज़ है। आप मोज़रेला चीज़ की एक लेयर लगा लेंगे, इसके अंदर इसको पूरा फिल कर देंगे। एक साइड फिल कीजिए क्योंकि हमने उसको फोल्ड भी करना है, तो एक साइड से अच्छी सी चीज़ ऐड कर दें। अगर आप चाहते हैं आप मोज़रेला और चेडर चीज़ दोनों साथ ऐड करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन मैं जो हूँ सिर्फ मेरे पास अवेलेबल मोज़रेला थी तो मैंने मोज़रेला से काम ही चला लिया। थोड़े से ऑलिव्स लगा रही हूँ थोड़ी फैंसी होने के लिए, वरना जो ओरिजिनल रेसिपी होती है गार्लिक ब्रेड की उसमें नहीं ऐड होता है। तो अगर आप इसको स्किप करना चाहते हैं आप स्किप कर सकते हैं। oregano थोड़ा सा स्प्रिंकल किया है, ये भी ऑप्शनल है बिल्कुल। और थोड़े से रेड चिली फ्लेक्स हैं, थोड़ा देसी टच भी देना है क्योंकि ऑब्वियसली थोड़ा चटपटा भी दिल जाता है। तो अब मैंने इसको दूसरी तरफ से फ़ोल्ड कर दिया। आपने इस तरह से फ़ोल्ड करके इसके एजेस को इतना ज़ोर से दबाना है कि मतलब बिल्कुल ही ये चिपक जाएँ आपस में। तो ये मैंने बना दी है गार्लिक ब्रेड। अब मैंने लिया है वो केक मोल्ड जिसको मैंने पहले से प्रिपेयर करके रखा था, और अब उस मोल्ड में हमने इसको डाल देना है, सेट करना है। आपने देखा मैंने किस तरीके से इसको सेट किया है, तो आप भी इसी तरीके से अपनी मर्ज़ी से अगर आप कोई और शेप भी देना चाहते हैं आप दे सकते हैं इस ब्रेड को। तो अब जो बचा के रखा था garlic butter हम लोगों ने, वो हमने इसके ऊपर लगा दिया है, और थोड़े से मैंने चिली फ्लेक्स ऊपर भी लगा दिए क्योंकि चटखारापन जो है ना वो तो लाजमी है, मतलब चटपटी चीज़ें लाजमी खानी है। अब आपने क्या करना है, एक नाइफ़ लेनी है और उस नाइफ़ से इसके अंदर कट लगाना है ताकि ये जो अंदर से चीज़ वगैरह है, जो अंदर चीज़ें हैं वो भी कुक हो जाएँ, बेक हो जाएँ हमारी। इसके ऊपर थोड़े इतने ज़्यादा गहरे कट नहीं लगाने के नीचे ही चला जाए, मतलब पूरा कट, पूरा ही ब्रेड ही कट जाए, नहीं, ऊपर ऊपर से सिर्फ लगाना है ऊपर वाली लेयर पे। अब थोड़ा सा और मैंने फैंसी होने की ज़रूरत फील की कि भाई चलो बच गए हैं तो थोड़ा और मैं यूज़ कर लूँ ऑलिव्स। ऑलिव्स मैं इसके ऊपर टॉपिंग दे दूँगी, बिल्कुल ऑप्शनल है, स्किप करना चाहें बिल्कुल कर सकते हैं। चलें जी, हमारी प्यारी सी गार्लिक ब्रेड जो है ना वो तैयार है। इधर मैंने जो है पतीला पहले से ही पाँच से दस मिनट आपको ने जो है इसको गर्म करने के लिए रख देना है, स्टैंड अंदर रखा हुआ है। अब मैं इसके अंदर आराम से ये डालूँगी और उसके बाद फिर आपने वेट करना है फोर्टी फाइव मिनट का, मतलब फोर्टी फाइव मिनट आप अपना जो भी काम है ना निपटा लें इस आसरे में कि फोर्टी फाइव मिनट के बाद एक मज़ेदार सी चीज़ आपको खाने को मिलेगी। चलें जी, 45 मिनट हो चुके हैं और अब मैं दिखाती हूँ कितनी मज़ेदार सी जो है हमारी गार्लिक ब्रेड तैयार हो चुकी है। अच्छा, इस मरतबा मेरे पतीले में जादू नहीं हुआ और बिल्कुल अच्छा वाला जादू हो गया कि वो चीज़ जो मैंने डाली थी बेक होने के लिए वैसे ही निकली है। तो मज़ेदार सी गार्लिक ब्रेड जो है वो बिल्कुल तैयार है और उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, इंजॉय की होगी रेसिपी। तो सब्सक्राइबर नहीं है तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दें चैनल को, वरना मेरी सारी रेसिपीज़ आपसे मिस हो जाएंगी और ये फ़नी फ़नी बातें मिस हो जाएंगी।
और अगर आप सब्सक्राइबर ऑलरेडी हैं तो थैंक यू सो मच, और शेयर कर लीजिए इस वीडियो को और लाइक कर दीजिए। तो अब मैंने इसको निकाल देना है, थोड़ा ठंडा कर लीजिएगा, फ़ौरन मत निकालिएगा वरना हाथ जो है ना वो जल जाएगा आपका। वैसे मेरा दिल चाहता मैं यहीं से तोड़ के स्टार्ट कर दूँ खाने के लिए, लेकिन अभी थोड़ी प्रेजेंटेशन आप लोगों के लिए भी तो देनी है ना, तो मैंने इसको कट कर दिया। आप देख लें अंदर से किस तरीके से ये बिल्कुल ब्रेड की तरह बना है। और अब मैं इसका चीज़ीपन आपको दिखाती हूँ। ये देखें इसका चीज़ी सा टेक्सचर, मज़ेदार सी प्यारी सी जो ब्रेड है ना वो मेरी बहुत मेहनत के साथ बिल्कुल तैयार हो चुकी है। उम्मीद है पसंद आई होगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस वाली रेसिपी को, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मज़ा आएगा वाकई में। अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा, इस तरीके से सपोर्ट करते रहिएगा और इसी तरीके से मेरी वीडियोस को लाइक करते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।